दोस्तों अपने अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर ले और बगल वाले घंटे को भी दबादें क्योंकि हम लाते रहते हैं नए-ने बिजनिस आइडियाज और नहीं नी जैनकारी के वाल आपके लिए दोस्तों नोटबुक पढ़ाई के क्षेत्र में सबसे अधिक में हैत्वपूर्ण वस्तु है इसके बिना पढ़ाई लिखाई किया जाना संभव नहीं है विभिन विशयों की आभश्यक्ताओं के अनुसार विभिन तरह के कौपी का निर्मान किया जाता है जो की बाजार में अलग-अलग कीमतों पर बेजी जाती है ये नूट्पुक अलग-अलग ब्रैंड और क्वालिटी के साथ मौजूद होते हैं जिन्हें इनकी क्वालिटी के साथ विभिन कीमतों पर बेजी जाती है दोस्तों आप भी बहुत कम पैसे में नूट्पुक बनाने का व्यापार शुरू कर सकते हैं और धिरे-धिरे क्लास्मेट की तरह अपना एक ब्रैंड बनाकर इन्हें बेच कर खूब लाब कमा सकते हैं आज इस वीडियो में हम आपको नूट्पुक बनाने के बिजनस के बारे में पूरी जानकारी देंगे दोस्तों नूट्पुक बनाने के बिजनस के लिए सबसे पहले आपको जगह की आवश्यक्ता होगी अगर आपके घर में जगह है तो आप ये business घर से भी शुरू कर सकते हैं इसके बाद आपको nootbook बनाने के लिए machinery लेनी होगी दोस्तों nootbook बनाने के लिए 3 मशीनों की जरूरत पढ़ती है जिसमें पहली होती है pin up machine दूसरी चाहिए Squire Machine और तीसरी जो शो मशीन चाहिए वो होती है cutting machine ये मशीने 4 kilowatt बिजली लेती है और इसे घरेलू बिजली से भी चलाया जा सकता है इन मशीनों की कुल कीमत 5,00,000.000 से लेकर 6,00,000 के बीच में होती है इन मशीनों से 15 से लेकर 20 मिनिट के अंदर 6 से लेकर 8 कापियां बन के तैयार हो जाती है सबसे कम प्राइस में मशीन खरीदने का अड्रेस आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा नोटबुक्स बनाने की प्रक्रिया बहुत ही सरल है यदि एक बार इसकी मशीनरी समझ ली जाए तो बहुत आसानी से नोटबुक्स बनाए जा सकते है सबसे पहले शीट को जो की कॉपी के लिए कवर का काम करता है उसे अच्छे से इस तरह मोडे की वह कॉपी के अनुसार कवर के आकार में आ जाए इसके बाद इसमें जितने पन्ने की कॉपी बनानी हो उतने कागस को भी मोड़ कर उसके अंदर डाल देई इसके बाद पिनिंग की प्रक्रिया शुरू होती है इस प्रक्रिया में इंकवर और उसके अंदर डाले गए दिस्ता कागस को पिन्ग करना होता है इसके लिए fold किये गए दिस्ता को pinning machine की सहायता से pin करना होता है इसके बाद इसे age square machine पर ले जाकर इसकी finisher करनी होती है finisher यानी cover से बाहर निकले अतिरिक पन्ने आदी की छटाई वगेरा finisher के बाद notebook पूरी तरह square में हो जाती है age square machine में पहले इसके pinning का स्थान अच्छे आकार में आ जाता है इसके बाद इसकी कटीन की बारी आती है पहले बने हुए copy को सामने से काटे और इसके बाद आवश्यक्ता हो तो बीच से काट के दो भागों में बांट दे pinning की ये गएक शेत्र के अलावा सामने के तीनों भागों को काटना होता है इस तरह कुछ ही समय में notebook बन के बिकने के लिए तैयार हो जाता है copy बन के तैयार हो जाने पर इसे आवश्यक्तानुसार पैक करना पड़ता है यदि पैकिंग की बात की जाए तो इसे वॉलसे रत्वा रिटेल के रूप में पैक किया जा सकता है wholesale में पैक करने के लिए बड़े पैकेट्स बनाए जा सकते हैं यदि रिटेल में अपना ब्रांट सीधे सीधे उतारना चाहते हैं तो इसके लिए प्रती पैकेट्स शे कॉपी का पैक बनाएं और विभिन स्टेशनरी दुकान उपर पहुंचाएं कॉपी बनाने में कुल खर्च की बात करें तो इस बिजनस को शुरू करने में कुल खर्च 5 से लेकर 7 लाख रूपे का आता है इस पैसे में आप ये मशीन भी खरीद सकते हैं और साथ ही रौ माटीरियल भी पा सकते हैं इसके अलावा एलेक्रिसिटी वाइरिंग वगेरह भी इसी पैसे में हो जाएगी तो दोस्तों इस तरह आप दो या तीन मजदूरों के साथ 7 लाख रूपे की लागत के साथ इस व्यापार की शुरुआत बड़ी आसानी से करके अपना नोटबुक ब्रैंड बाजार में उतार सकते हैं लेकर 13 रूपे की होती है इस तरह से होसेल में प्रती एक नोटबुक में दो से लेकर पांच रूपे का लाब कमाया जा सकता है अपने बीज़ करता हूं दोस्तों वडियो पसंदाए लाइस से कमट करें अगर आपने बीज़ कमाया चैसर एमनी किया है तो प्लीज चलों को सब्सक्राइक पलीजिए टेगने विश्के प्रोच रूप को मिलता रहेजिए नहां पहले से चलों कर लिए उनका बोब दिन् प्रेवड़क साथ अब तक के लिए जहिंद वंद मात्रम्ग